कि है गाइज विल्कम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छी होंगे तो गाइज आज की वीडियो में आपके साथ रिमॉव टैंगल्स एंड लूस ब्रेट की वीडियो शेयर करने लगी हूँ होप आपको मेरी येवली वीडियो अच्छी कि वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब तो चलिए गाइस वीडियो को स्चार्ट करते हैं तो गाइस हमने जशन को करवाया है हेर वाश और हेर वाश के बाद मैंने इसके बालों में ऑईलिंग भी कर दिया है और सबसे ज्यादा मुश्किल टै सब्सक्राइब जाते हैं मतलब कम से कम आदा घंटा लग जाता है मुझे टैंगल करने में हिएर फॉल की प्रॉब्लम उसे नहीं है बट इतने ज्यादा टैंगल पड़ते हैं कि निकालने बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको लू लूज ब्रेट बना कर सोइंगे ना तो आपके बाल जल्दी लंबे होंगे बिल्कुर खुले बाल चोड़कर भी हमें नहीं सोना चाहिए आप चाहे तो सिंपल लूज ब्रेड बना सकते हैं बहुत ज़दा टाइट ब्रेड अमें नहीं बनानी चाहिए तो सबसे मुश्कि जो है कि टैंगल्स रिमॉव करना इतनी ज्यादा उसके बालों में टैंगल्स पढ़ जाते हैं अच्छी तरह से ऑईलिंग करने के बाद ही मैं टैंगल्स रिमॉव कर रही हूं कि ड्राइएर में तो सुखे बालों में तो टैंगल्स बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं इसलिए सबसे पहले मैंने उसके बालों में अच्छी तरह से ऑईलिंग की गया मस्टर्ड ऑईल मैंने उसके बालों में लगाया है वैसे मैं जशन को हमेशा जूडा करके ही रखती हूँ एक बस मैं आपके साथ शियर कर रही हूँ कि आप इस तरह से लोस ब्रेड रात को बनाकर रख सकते हैं दिन में बनाकर रख सकते हैं आपके बाल काफ़ी च्षार लंबे हो जाएंगे अगर आप ऑईल लगाकर लोस ब्रैड बनाकर सोईगे न तो आपके बालों की लैंध जो है बहुत जल्दी इंक्रीज होगी तो उसके बाद इस तरह से मैं लूज ब्रेड बना रही हूँ जशन के रात को सोते टाइम ना हमें बहुत ज़्यादा अपने बालों में टाइट ब्रेड नहीं बना कर रखनी चाहिए ना ही कोई मुटा रबर्ड बैंड या कोई असेस्टी लगा कर नहीं सोना चाहिए प्रेड बना कर रात को आप अपनी ब्रेड को नीचे की तरफ लमका कर सोएंगे तो आपके बाल बहुत जल्दी लंबे होंगे आपको मेरी ये वली वीडियो अच्छी लगे वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना तो चलिए गाइस अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में विलूँगी तब तक के लिए थैंक्यू बाई